हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं bollywood gupshup, आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। bollywood gupshup में आज क्या कुछ है खास, चलिए डालते हैं नजर। देश में चल रहे किसान आंदोलन के समर्थन में विदेशी हस्तियों के ट्वीट करने पर भारतीय हस्तियां भी प्रतिक्रियाएं दे रही हैं और उन्हें देश को बांटने वाला प्रोपेगेंडा से बचने की नसीहत भी दी जा रही है। भारतीय हस्तियां americi pop star rihanna के ट्वीट पर कड़ी आपत्ति जता रहे हैं। इनमें akshay kumar, sunil shetty, ajay devgun, kangana रनौत समेत कई सेलेब्स शामिल हैं। अब rihanna के ट्वीट पर प्रतिक्रिया देते हुए कंगना रनौत ने किसानों को आतंकवादी तक कह डाला। इस पर पंजाबी सिंगर और एक्टर diljeet दोसांझ ने प्रतिक्रिया दी है, जिसके बाद दोनों के बीच सोशल मीडिया पर फिर से बहस शुरू हो गई। वर्चुअल बहस के दौरान कंगना ने दिलजीत को खालिस्तानी तक कह दिया, जबकि इसके जवाब में दिलजीत ने कहा कि यहां रहने वाले सभी लोग हिंदुस्तानी हैं। दुनिया की सबसे पॉपुलर पॉप सिंगर rihanna के किसान आंदोलन के समर्थन में किए गए ट्वीट से देश में हंगामा हो गया है। कई सेलेब्स rihanna को इस प्रोपेगेंडा से दूर रहने की नसीहत देते नजर आए तो कई सेलेब्स उनके ट्वीट की सराहना भी कर रहे हैं। अब rihanna के ट्वीट का समर्थन करने वाली तापसी पन्नू ने एक और ट्वीट किया है। इस ट्वीट के जरिए तापसी पन्नू ने उन लोगों पर तंज कसा जो rihanna के ट्वीट की आलोचना कर रहे हैं और उन्हें नसीहतें दे रहे हैं। तापसी ने अपने ट्वीट में लिखा कि अगर एक ट्वीट से किसी की एकता डगमगाती है या मजाक से किसी का विश्वास डगमगाता है और एक शो से किसी की धार्मिक भावनाएं आहत होती हैं तो उन्हें अपनी व्यवस्था को मजबूत करना चाहिए। बॉलीवुड की rangila girl नाम से फेमस एक्ट्रेस urmila matodkar फिल्मों से दूर अब राजनीति में सक्रिय हैं और आज वो 4 फरवरी को अपना 47वां जन्मदिन मना रही हैं। उर्मिला ने रंगीला, पिंचर, जुदाई, सत्य जैसी कई फिल्मों में बेहतरीन प्रदर्शन किया है। भले ही इनमें से कई फिल्में कमर्शियल हिट नहीं रही, पर उर्मिला की एक्टिंग काबिले तारीफ थी। उर्मिला को इन फिल्मों के लिए फिल्म फेयर बेस्ट अवार्ड के लिए नॉमिनेट भी किया जा चुका है। हिंदी फिल्मों के अलावा उर्मिला ने तेलुगु, तमिल, मलयालम और मराठी सिनेमा में भी काम किया है। vikas gupta अब bigg boss 14 का हिस्सा नहीं है। वो इस शो के सबसे चर्चित कंटेस्टेंट्स में से एक थे। vikas gupta ने शो में रहकर काफी सुर्खियां बटोरी थी, लेकिन पिछले हफ्ते वो bigg boss 14 के घर से बेघर हो गए। शो से निकलने के बाद vikas gupta ने टीवी के 3 कलाकारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की धमकी दी है। विकास ने यह धमकी उनके खिलाफ फर्जी अफवाह फैलाने के लिए दी। दरअसल बीते दिनों टीवी अभिनेता और रियलिटी शो रोडीज के कंटेस्टेंट विकास खोकर ने vikas gupta पर आरोप लगाया है कि उन्होंने विकास खोकर से उनकी आपत्तिजनक तस्वीरें मांगी थी। इसके अलावा पार्थ समथान और प्रियांक शर्मा ने भी विकास को लेकर बयानबाजी की थी। अब bigg boss 14 से निकलने के बाद vikas gupta ने इन तीनों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का फैसला किया है।
bigg boss 13 से लोकप्रियता हासिल करने वाली punjab ki katrina kaif यानी कि shehnaz gill की फैन फॉलोइंग लगातार बढ़ रही है। फैंस उन्हें स्क्रीन पर देखने के लिए बेताब रहते हैं। ऐसे में उनके लिए एक अच्छी खबर आई है। शहनाज जल्द ही पॉपुलर सिंगर और रैपर बादशाह के साथ एक म्यूजिक वीडियो में नजर आने वाली हैं। shehnaz gill ने खुद इसका खुलासा करते हुए बादशाह के साथ इंस्टाग्राम पर फोटो शेयर किया है और कैप्शन में लिखा, कमिंग सून। इस तस्वीर को बादशाह ने भी सोशल मीडिया पर शेयर किया और लिखा, ये लड़की पागल है। ऐसा पहली बार है जब शहनाज और बादशाह एक साथ किसी प्रोजेक्ट में दिखाई देंगे। bollywood gupshup में आज के लिए बस इतना ही और खबरों के लिए आप देखते रहिए Newz World India.